नई सुभा के यूट्यूब चैनल को विजिट करने का शुक्रिया मजीद मालूमाती मवाद के लिए सब्सक्राइब कीजिए हमारा यूट्यूब चैनल या विजिट कीजिए हमारी वेबसाइट नई सुभा के इंडिपेंडन्ट लिविंग प्रोग्राम के आडियो लेर्णिंग टिटोरियल्स के साथ मैं हूँ एहसनिक बालू आज हम बनाना सीखेंगे आलू के पराठे इसके लिए जो अज्जा हमें दरकार हैं वो ये हैं आलू हाफ केजी आटा वन केजी हरा धनिया हाफ बंच बारीक कटा हुआ प्याज एक अदद चौपकी हुई हरे मेर्ज चार अदद बारीक कटी हुई हल्दी एक चुटकी नमक वं टी स्पून धनिया पावडर वं टी स्पून पिसी काली मिर्ज, वन टी स्पून, गरम मसाला, वन टी स्पून, कुटी लाल मिर्ज, टू टी स्पून, घी, एक कप तरकीब सबसे पहले आलों को बॉयल करके चील लें और उन्हें अच्छे से मैश कर लें फिर उसमें तमाम अज़ा और मसालाजाद शामिल करके अच्छे से मिक्स कर लें अब आटे में वन टी स्पून नमक और वन टेबल स्पून घी शामिल करके उसे अच्छे से गूंद लें और उसके पेड़े बना लें अब एक पेड़े को रोटी की तरह बेलें और चम्चे की मदद से उसके सेंटर में बैटर डालें और दूसरे पेड़े को रोटी की तरह बेल कर उस बैटर के उपर डाल दें और दोनों रोटियों के किनारे आपस में मिला दें अब तवे को घी से ग्रीस करने के बाद बेली हुई रोटी को तवे पर डालें और उस पर वन टी स्पून घी डालने के बाद फैला लें अब चिम्टे की मदद से इसे पलट लें और दोनों तरफ से क्रिस्पी हो जाने के बाद चिम्टे की मदद से उठा कर हाट-पोट में डाल दें और इसी तरह बाकी तमाम पराठे भी तैयार करते जाएं मसेडार आलू के पराठे तैयार हैं ये थी आज की रेसिपी, अगली रेसिपी के साथ फिर मुलकात होगी, तब तक के लिए, अल्ला हाफिज